मोस्ट वांटेड आतंकी Dawood Ibrahim, अंडरवर्ल्ड डॉन, उसके बारे में क्या खबरें आ रही हैं? कोई कहता है जहर दे दिया तो कोई कहता है अस्पताल में है। सच क्या है? जिंदा है या नहीं, बीमार है या नहीं? पाकिस्तान में पैनिक क्यों है? आज दाऊद पर उड़ती सारी अफवाहों का सच तलाशेंगे। राजस्थान में गरीब बच्चों की पढ़ाई के नाम पर प्राइवेट स्कूलों ने बड़ा चूना लगाया है। किसको? सरकार को। सरकार ने पढ़ाई के लिए लाखों करोड़ रुपया दे दिया कि गरीब बच्चों को पढ़ाइए, लेकिन बच्चों का एडमिशन उन स्कूलों में था नहीं, वो तो सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे थे। दाखिले का पैसा कौन खा गया? घोटाला कैसे हुआ? कॉलिंग कार्ड में पूरा सच। दिवाली से पहले प्याज आम आदमी की खरीद से बाहर हो गया था, खरीदा नहीं जा रहा था, और अब किसान को खरीदार नहीं मिल रहा। गुजरात के किसान परेशान हैं, प्याज को फेंक रहे हैं क्योंकि एक्सपोर्ट बैन है, इसलिए खरीदने वाला उनको नहीं मिल रहा। हालात यह है कि 5-6 रुपए किलो में बेचना पड़ रहा है प्याज। सिग्नेचर स्टोरी में किसानों का दर्द दिखाएंगे। आज आपको नेपाल के बॉर्डर पर राम जी के ससुराल लेकर चलेंगे, जहां राम जी के लिए रिटर्न गिफ्ट तैयार हो रहे हैं। अगले महीने जब अयोध्या में रामलला भव्य मंदिर में विराजमान होंगे तो माता सीता के मायके से क्या कुछ आएगा, पब्लिक प्लेटफॉर्म में ये बताएंगे।
ABP news आपको रखे आगे।